नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। आज की बात करने वाले हैं कि कल कौन से STOCKS में बढ़िया परफॉर्मेंस रहने को देखने को मिल सकती है, प्लस NIFTY/BANK NIFTY में क्या सेटअप करके हम लोग चल सकते हैं। एंड मैं आज कुछ ज्यादा डिटेल में कुछ चीजें शेयर करने वाला हूं कि NIFTY/BANK NIFTY में अगर पास्ट में कुछ ऐसा हुआ था तो अब क्या डायरेक्शन बन सकती है, यानी कि मार्केट यहां से अपसाइड या डाउनसाइड कहां जा सकती है, एंड उसके बेसिस पे फिर हम लोग अपनी तैयारी करने स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज और, आज मैंने पांच STOCKS नहीं, मैंने चार STOCKS आप लोगों को प्रोवाइड करवाए हैं, बिकॉज अभी मैं मार्केट में थोड़ा कंफ्यूज हूं। मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या रीजंस है, क्या-क्या फैक्टर्स है, तो मैं नहीं चाह रहा कि आप लोगों के पास ज्यादा STOCKS रहें ट्रेड करने के लिए। ठीक है, तो दो बाय के लिए, दो सेल के लिए दिए हैं आप लोगों को। अगर आपको जहां अपॉर्चुनिटी मिले आप उसके बेसिस पे ट्रेड लेकर चल सकते हैं। ठीक है, कोशिश करेंगे कि हम INSTAGRAM पे दो STOCKS और प्रोवाइड करवाने की कोशिश करें। एंड कल भी हम लोगों ने डीकैल प्रोवाइड कराया था जिसने आज दस परसेंट की मूवमेंट दिखाई है। एक ग्रैनुअल्स था वो हमारे लेवल्स तक नहीं पहुंचा था। ठीक है, तो आप हमें INSTAGRAM पे भी फॉलो जरूर कर सकते हैं अगर आप लोग ज्यादा STOCKS प्रोवाइड चाहते हैं। ओके सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि आज की परफॉर्मेंस क्या रही मार्केट की। सबसे पहले मार्केट हुआ एक गैप अप ओपन, उसके बाद हम लोगों ने एक सेलिंग प्रेशर आते हुए देखा, फिर नीचे से फिर एक बाइंग I and ऊपर जाके फिर हम लोगों ने एक सेलिंग प्रेशर आते हुए देखा। सो मार्केट जो इस स्ट्रक्चर के अंदर है ये शायद पहले भी हो चुका है एंड वही चीज मैं आपको दोबारा बताऊंगा कि वो कहां पर हुआ था। ठीक है, बात करें STOCKS की तो डिक्सन ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दी है। उसके अलावा आप लोगों को अपोलो हॉस्पिटल प्रोवाइड करवाया गया था, बताया गया था कि शॉर्ट टर्म टारगेट बहुत बढ़िया है, उसने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया, मतलब दस परसेंट दो दिन के अंदर बढ़ चुका है। डीकैल भी और कैपली पॉइंट भी आप देख सकते हैं, आप लोगों को होल्ड के लिए सलाह दी थी, वो भी बहुत बढ़िया कर रहा है। उसके अलावा जो आप लोगों को STOCKS प्रोवाइड करवाए गए थे वो थे एक तो सीईएससी जिसका टारगेट हिट हो गया था, नॉट टारगेट हिट हो गया था बट, uh, हमारे लिए लेवल से नीचे आ गया था। ओके, ब्रिटानिया की बात करें, एक इनसाइड कैंडल बनी थी, एशियन पेंट्स के टारगेट हिट हो गए थे। कैडिला, यस कैडिला, uh, हमारी मूव पे नहीं चला था बिकॉज हम लोगों ने एक डाइवर्जेंस देखा था और वो एग्जैक्ट टॉप पे था। आपको बोला था कि वो एक शॉर्ट टर्म के लिए सेल नहीं है बट इंट्राडे के लिए सेल कर सकते हैं, बट वो हमारे लेवल पे आया नहीं, सो डोंट वरी, हम लोगों ने वहां पर ट्रेड भी नहीं लिए। अब बात करते हैं कल के STOCKS की, तो कल के STOCKS में क्या करना है वो वाली बात कर लेते हैं। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं और करना चाहूंगा, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग हर मंथ एक मेंबरशिप प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं जहां पर मैं हम आप लोगों को प्रोवाइड कराते हैं लाइव मार्केट पे, एंड वो दोबारा स्टार्ट होने वाला फर्स्ट ऑफ मई से, तो सीट्स आर नाउ ओपन, आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को एक Google Form मिलेगा, उस Google Form को आप भर सकते हैं और एक आपको नीचे WhatsApp Number मिलेगा। आपको कोई भी क्वेरीज आती है रिलेटेड टू Our Service आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं एंड वहां पर आप लोगों को सारी डिटेल्स प्रोवाइड हो जाएंगी। Okay, so let's start and देखते हैं कि STOCKS किस तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं कल की मार्केट पे।
सो, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि हम लोग अपने सेटअप पे आ चुके हैं एंड बात करते हैं सबसे पहले स्टॉक की जिसका नाम है टाटा कम्युनिकेशन। टाटा कम्युनिकेशन की अगर आप देखेंगे कि ये बाय सेटअप के लिए है एंड इसका अगर आप ट्रेंड देखेंगे तो बहुत बुलिश है इसका ट्रेंड। ओके, दूसरी बात अगर आप देखेंगे कि मैंने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर रखा है जो कि एग्जैक्ट अपने सपोर्ट पे है एंड यहां पर हम लोग एक बाइंग सेटअप देख सकते हैं। So for that let me open a one hour time frame, यहां पर आप लोगों को इजीली समझा पाऊंगा कि क्या बताना चाह रहा हूं। ओके, आप देखिएगा स्टॉक पे एक फॉल आया, ध्यान से समझिएगा ये बात इंटरेस्टिंग है आप लोगों के लिए समझने के लिए। एक फॉल आया, एग्जैक्ट इसी लेवल से एक बाउंस करा, मतलब फॉल आने के बाद पुल बैक दिया, पुल बैक देने के बाद क्या करा, स्टॉक दोबारा नीचे आया और अपने पुल बैक के लेवल को ब्रेक डाउन करा और नीचे चला गया। नीचे जाने के बाद आप देखिएगा जो पहले इसके लिए सपोर्ट का काम कर रहा था वो अब इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे first time resistance, second time resistance, third time resistance, fourth time, multiple time ये रेजिस्टेंस ही फेस कर रहा था और इसके ऊपर ब्रेकआउट देने की कोशिश नहीं कर रहा था। अब दूसरी चीज और इंटरेस्टिंग चीज समझेगा, मैंने एक अपर रेजिस्टेंस वाली लाइन बनाई है जो कि एक सपोर्ट को रेजिस्टेंस से कनेक्ट कर रही है। जो मैंने नीचे वाली लाइन बनाई है इसका मैं कलर कर देता हूं ब्लैक। आप इस पे आप ध्यान से समझेगा कि ये क्या आपको डिनोट कर रहा है, ठीक है। क्यों मैंने बाय सेटअप के लिए दिया, क्यों अभी तक ब्रेकआउट नहीं आया, तब भी मैं बाय सेटअप के लिए आपको बता रहा हूं, ठीक है। देखिएगा जब से ब्रेकडाउन दिया है, जब से ब्रेकडाउन दिया है तब से इस ब्लैक लाइन के ऊपर अभी तक क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है इस पर्टिकुलर स्टॉक की। क्या नहीं देखने को मिली है? क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है। आप देखिएगा स्टॉक ने क्या करा, इस ब्लैक लाइन के ऊपर गया, रेड कैंडल बनी, नीचे क्लोजिंग दी। इस ब्लैक लाइन के ऊपर अभी तक नहीं गया, ठीक है। आप बार बार देख सकते हैं इस ब्लैक लाइन के ऊपर गया ही नहीं है, ऊपर गया नीचे आ गया, रेड कलर की कैंडल। यहां क्या हुआ, इसने ऊपर गया, ब्रेकआउट के साथ क्लोजिंग करी, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल उस ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जाके सस्टेन करके क्लोज करी है, which is a very good sign. Plus अपने हायर रेजिस्टेंस लेवल पे ही क्लोज करी है। सो अगर कल इस लेवल का ब्रेकआउट आता है तो एक बढ़िया बाइंग हम लोग अपॉर्चुनिटीज पे देख सकते हैं। स्टॉक है टाटा कम्युनिकेशन। अगर मैं आप लोगों को स्टॉक का बताऊं तो करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है 1135 पे, 1137, 1138 के ऊपर आप लोग बाय करके चल सकते हैं। ऑलमोस्ट 10 से 15 रुपए आपको ये इंट्राडे में प्रोवाइड करवा सकता है। इस स्टॉक को देखिएगा, अगर ये कल मार्केट अगर बाय चांस नीचे खुलती है और अगर ये भी नीचे जाता है तो वेट करिएगा लेवल आने का, तभी बाय करिएगा। ओके, और next stock is DBL Dilip Buildcon and इस पर्टिकुलर स्टॉक पे भी आप देखिएगा क्या करे स्टॉक ने। मैंने आप लोगों को कल एक डिक्सन प्रोवाइड करवाया था स्टॉक, एग्जैक्ट सेम स्टॉक है, ठीक है। सबसे पहले देखिएगा एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी गई है एंड इस एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन पे यहां पर सपोर्ट लिया गया है। दूसरी बात, एक फॉल आया, it created a double bottom type of scenario. Double bottom scenario create करने के बाद स्टॉक ने क्या करा, ब्रेकआउट दिया, इस बॉटम का ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद नीचे आया, एग्जैक्ट इसी लेवल पर रीटेस्ट करा। आप लास्ट वाली कैंडल देखिएगा, एग्जैक्ट रीटेस्ट करके ऊपर बाउंस करा। सो, यानी कि जो पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था that is going to be act as a support from now on. So अब क्या कर सकते हैं, करंट प्राइस की अगर मैं बात करूं दिलीप बिल्डकॉन की, तो वो अभी है 596 का। 599 या 600 के ऊपर अगर आप लोग बाइंग करेंगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको 610 से 612 रुपए तक के टारगेट्स भी मिल सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। दो STOCKS की हम लोगों ने बात कर ली है, अब बात करते हैं दो सेल साइड की, क्योंकि मैंने चार STOCKS ही आज आप लोगों को रिकमेंड करने वाला हूं। सेल साइड के लिए सबसे पहला स्टॉक है सोलर इंडस्ट्री। सोलर इंडस्ट्री पे आप क्लियरली देख सकते हैं स्टॉक एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है एंड इस रेंज का लग रहा है कि एक ब्रेकडाउन आ सकता है। For that let me go to a daily time frame and आप यहां देखिएगा स्टॉक कर क्या रहा है। स्टॉक ऊपर सस्टेन ही नहीं करना चाह रहा। आप एक चीज देखिएगा, यहां पर आपको साइकोलॉजी का यूज करना पड़ेगा। आप देखिएगा जब भी फॉल आ रहा है, जब भी अपने इस रेजिस्टेंस से एक फॉल आ रहा है, बहुत शार्पली फॉल आ रहा है, विद इन टू डेज के अंदर अंदर एक फॉल देखिए पूरा का पूरा कवर कर ले रहा है। उसके बाद क्या हो रहा है, जब ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है तो बहुत टाइम कंसोलिडेट कर रहा है, कम से कम छह सात कैंडल कंसोलिडेट करती है, फिर ऊपर जाता है। और ऊपर भी विक जा रही है, पूरी ग्रीन कैंडल अभी तक ऊपर नहीं गई, आप यहां पर चेक कर सकते हैं। अब ये स्ट्रक्चर से हमें समझ में आ रहा है कि स्टॉक वीक है, तो करना क्या है, हमें करना है कि अभी अपने एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल पे खड़ी है। स्टॉक के करंट प्राइस की बात करूं तो वो ट्रेड कर रहा है 1248 पे। अगर 1245 का लेवल ब्रेक होता है तो हम लोग एक शॉर्ट पोजीशन बना के चल सकते हैं, हमें यहां पर भी 10 से 15 रुपए बहुत इजीली मिल सकते हैं। बात करते हैं लास्ट स्टॉक की जिसका नाम है HDFC bank. Let me open early time frame for that. Early time frame में ओपन करता हूं एंड अब यहां पर चेक करिएगा स्टॉक ने करा क्या है, ठीक है। Consistently it's continuously making a lower lows and lower highs, continuously make कर रहा था वो lower lows and lower highs को। उसके बाद क्या हुआ, ये नीचे आया, ऊपर गया, ऊपर गया, तो अगर इसे अपना शिफ्ट मतलब अपना ट्रेंड को अगर चेंज करना था टू बुलिश, तो इसे क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो इसका जो कंफर्मेशन होता है वो होता है कि break previous high and does not doesn't break its previous low. Previous low को ब्रेक नहीं करना चाहिए, प्रीवियस हाई को ब्रेक करना चाहिए। करा क्या, ये इसका प्रीवियस हाई था, प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करा, मतलब कंफर्मेशन अभी सेटिस्फाई नहीं हुई। उसके बाद क्या हुआ, नीचे आया बट अपने प्रीवियस लो को भी ब्रेक नहीं करा, जो कि एक कंफर्मेशन हो गई। दो कंफर्मेशन बताई, ये प्रीवियस हाई को ब्रेक करना चाहिए, प्रीवियस लो को ब्रेक करना नहीं चाहिए। एक तो नहीं हुई, एक हो गई। तो अब क्या होगा, अब आप देखिएगा उसके बाद ऊपर गया, अब मतलब ट्रेंड तो चेंज होना ही है ना। क्या हुआ, ऊपर गया, ये गैप था, इस गैप को फिल करके दोबारा नीचे आ गया।
यानी कि ये स्टॉक इतना वीक है कि अभी तक ट्रेंड को चेंज करने में कामयाब नहीं हो रहा है। तो यानी कि ये भी एक शॉर्ट सेल के लिए पर्टिकुलर स्टॉक है। क्या कर सकते हैं, करंट प्राइस अभी चल रहा है थर्टीन नाइनटी का। अगर ये जो रेंज है ये ब्रेक डाउन हो जाती है तो हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। ऑलमोस्ट यहां से तीस रुपए तक का भी टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं विद इन टू डेज अगर ब्रेक डाउन आता है तो। करंट प्राइस है थर्टीन नाइनटी, हमें ट्रेड करना है बिलो थर्टीन एटी थ्री। बिलो थर्टीन एटी थ्री के नीचे हम लोग ट्रेड करेंगे। हमारे टारगेट्स दस से पंद्रह रुपए होंगे अगर आप लोग इंट्राडे ट्रेडर हो, बट अगर आप लोग होल्ड करके चल सकते हो तो मुझे लगता है कि थर्टीन सिक्सटी तक भी इस पर्टिकुलर स्टॉक जा सकता है। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी मैं आपको दिखाना चाहूंगा, चलते हैं one hour one daily time frame पे, एंड यहां पर आप एक चीज चेक करिएगा स्टॉक ने करा क्या है, ठीक है। स्टॉक का आप देखिएगा, मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो प्रीवियसली हुआ है वो शायद अब हो सकता है, तो ये चीज हम लोगों को समझनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप देखिएगा एक कंसिस्टेंट फॉल आया, उसके बाद एक ऊपर की तरफ अप मूव आई, एंड ऊपर जाने के बाद आप देख सकते हैं इसने एक इनडिसाइसिव कैंडल ड्रॉ करी है। उसके बाद एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद स्टॉक ऊपर की तरफ गया, ऊपर की तरफ जाने के बाद आप देख सकते हैं दोबारा वो नीचे आ गया, दोबारा वो नीचे आ गया। अब यहां पर आप लोग कंफ्यूज नहीं हो रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ रहा है क्या कर रहा है। एक बार बहुत बड़ी रेड कैंडल बन रही है, उसके बाद फिर एक बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बन रही है, फिर डोजीज बन रही है, उसके बाद गैप डाउन बन रहा है, फिर नीचे से बाइंग आ रही है, फिर ऊपर से सेलिंग आ रही है। ये अभी कंफ्यूज कर रहा है मार्केट। एक परफेक्ट स्ट्रक्चर को समझने के लिए अपसाइड होगी या डाउन साइड होगी वो कैसे पता लगा है, उसके लिए हम लोग प्रीवियसली स्टडी करेंगे, वो कैसे है वो मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिएगा सेम स्ट्रक्चर यहां पर भी बना हुआ है। Let me show you. Fall आया, अप मूव गया, अप मूव जाने के बाद एक इनडिसाइसिव कैंडल बनाई, उसके बाद एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, एग्जैक्ट वहां पर भी एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, उसके बाद स्टॉक ऊपर गया, स्टॉक ऊपर जाने के बाद दोबारा नीचे आया, जो आज के trading सेशन के अंदर हम लोगों को देखने को मिला। अब क्या कर रहा है ये इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा और एक शार्प फॉल हमें देखने को मिली है, आप यहां देख सकते हैं। अब स्टॉक क्या कर रहा है, ये जो रेंज है, ये जो रेंज बनाई गई है, यही रेंज मैंने यहां पर भी बना दिया आप लोगों के लिए कि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए। ये देखिए ये रेंज बना दी गई है, ठीक है। अगर इस रेंज का ब्रेकडाउन आता है तो हम लोगों को एक शार्प सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। करंट प्राइस की मैं सबसे पहले बात करना चाहूंगा आप लोगों के सामने। करंट प्राइस चल रहा है इसका थ्री वन वन टू का, थर्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड के लेवल के आसपास चल रहा है। मिनिमम सेलिंग टारगेट अगर मैं आपको बताऊं तो वो है थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड का मिनिमम सेलिंग टारगेट। बट अगर उसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो ऑलमोस्ट हजार से बारह सौ पॉइंट तक का करेक्शन बैंक निफ्टी दिखा सकता है। ऑलमोस्ट हजार से बारह सौ पॉइंट तक का करेक्शन बैंक निफ्टी दिखा सकता है। ब्रेक बैंक निफ्टी अगर ब्रेकआउट देना चाहे, अपमूव देना चाहे तो हम बाय करेंगे थर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर ही। अब आप सोच रहे हैं वो तो बारह सौ रुपये ऊपर है, यस बाईस, या आप देख रहे हो स्टॉक कर क्या रहा है एक एक दिन में, एक एक दो दो दिन में ये हजार हजार दो सौ दो सौ पॉइंट ऊपर जा रहा है, फिर गैप डाउन के साथ नीचे आ रहा है, आप ट्रेड नहीं कर पाओगे। पॉइंट समझ रहे हो आप मेरा?
अब मैं यहां पर एक शॉर्ट की स्ट्रैटेजी बनाना के बारे में सोच रहा हूं, ठीक है। क्यों? अभी मैंने यहां पर आपको टॉप पे क्या दिखाया कि इसी रेंज के अंदर पहले ये कंसोलिडेट करा, क्या करा, इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा, फिर ब्रेकडाउन आया। अगर आप कंसोलिडेट करा, अगर आपने पुट ऑप्शन बाय कर ली तो आपका ऑलरेडी वो जीरो हो जाना है पुट ऑप्शन, क्योंकि इतना कंसोलिडेट करने के बाद तो ऑलरेडी आपका जो प्रीमियम है वो जीरो हो जाएगा। करना क्या है, अब यहां पर हम लोग एक स्ट्रैटेजी बना सकते हैं कि अगर इस रेंज के अंदर रहा तो भी हम लोग प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं, अगर ब्रेकडाउन दिया तो भी हम लोगों को प्रॉफिट हो सकता है। तो अगर वो स्ट्रैटेजी आप लोग चाहते हैं अगर मैं उसके लिए ऊपर एक वीडियो बनाऊं कल, तो अगर इस व्यू में था, इस पर्टिकुलर वीडियो में थाउजेंड लाइक्स आते हैं, सो डेफिनेटली मैं आप लोगों के लिए कल एक ये वीडियो बनाऊंगा। सो जो लोग भी ये वीडियोस को वॉच कर रहे हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो एक लाइक बटन जरूर क्लिक कर दीजिएगा एंड उससे हम लोगों को भी मोटिवेशन मिलेगी और आप लोगों को कल एक इंटरेस्टिंग वीडियो डेफिनेटली मिलेगी। ओके, सो यहां पर अब एक सेलिंग प्रेशर है, same goes with Nifty. Nifty already break कर चुका है, मैं आपको बताना चाहूं तो निफ्टी ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। आप देखिएगा निफ्टी कर रहा है इस रेंज के अंदर काम, बट ऑलरेडी वो एक ब्रेकडाउन दे चुका है। इस रेंज को हटा देते हैं, देखिएगा यहां पर ऊपर गया, नीचे आया, नीचे आने के बाद आप चेक करिएगा क्या करा, नीचे आने के बाद ये क्लोजिंग प्राइस थी, अब इसकी क्लोजिंग प्राइस नीचे शिफ्ट हुई है, which is a very bad sign. उसके बाद ऊपर एक गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद ऊपर गैप अप, फिर पूरा नीचे आया और मतलब जो इसका ओपनिंग प्राइस था इस कैंडल का उसके नीचे जाके क्लोजिंग दिया, which is a very very bad sign. अब आप देख रहे हैं ट्रेंड इसका डाउनवर्ड की तरफ शिफ्ट हो रहा है, तो यहां पर एक सेलिंग प्रेशर हम लोग बना सकते हैं। यहां पर अगर कल मार्केट नेगेटिव खुलती है, go for a short. First target जो मिनिमम टारगेट है वो है 14,200 का। 14,200 के नीचे अगर क्लोजिंग दे देता है तो 300 से 400 पॉइंट आपको विद इन अ वीक आराम से प्रोवाइड करा देगा bank Nifty on a sell side. ठीक है, जो वो स्ट्रैटेजी है वो निफ्टी के लिए नहीं है, वो बैंक निफ्टी के लिए है, बट अगर आप लोग चाहते हो तो मैं निफ्टी के लिए भी बना दूंगा, बट अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं तभी। सो गाइस आई होप मैंने आप लोगों को यहाँ पर कुछ ना कुछ सिखाया होगा, कुछ ना कुछ प्रीवियस साइकोलॉजी या बैक टेस्टिंग के बेसिस पे कुछ पढ़ा भी दिया होगा। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। इसी के साथ मैं और वीडियोस बनाते रहूंगा। प्लस अगर अभी तक आप लोग हमारे इस मेंबरशिप प्लान की तरफ जुड़ना चाहते हैं जो कि हम हर महीने करते हैं, ठीक है, जो कि हम लोग लाइव मार्केट पे आप लोगों को प्रोवाइड करवाते हैं कॉल्स, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो नीचे WhatsApp Number है, आप उसके थ्रू हम लोगों को व्हाट्सएप कर सकते हो एंड आप लोगों को वहां पर डिटेल्स शेयर कर दी जाएंगे। सो गाइस मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। आई होप अगली वीडियो जो हमारी हो वो उसी के बेसिस पे हो जिसके बारे में हम लोगों ने अभी बात करी है स्ट्रैटेजी के ऊपर। So let's aim for thousand likes and मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।